आप लोग अपनी स्क्रीन के सामने एक शख्स को देख रहे होंगे और आप लोग देखते होंगे कि ये हमेशा अपने बयानों के कारण चर्चा में बने रहते हैं। जी हम जीतन राम मांझी की बात कर रहे हैं और आप देखिए कि बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं और अभी भी आप देखिए कि राजनीति में सक्रिय बने हुए हैं। इनकी अपनी राजनीतिक पार्टी भी है। तो आज हम लोग जीतन राम मांझी के बारे में एक सामान्य जानकारी देख लेंगे। इन्होंने जो भी बयानबाजी की है जिसके कारण इनकी आलोचना हुई, उन बयानों को भी हम लोग देखेंगे इसमें। एक बार आप लोग बिहार को देख लीजिए। आप देखिए भारत का map आपके सामने दिखाई दे रहा होगा और इसमें अगर आप देखें बिहार जाएं तो आप देखें कि बिहार में आपको बिहार की राजधानी पटना है। और आप सभी लोगों को एक और बात मालूम होगी कि लालू प्रसाद यादव हों, नीतीश कुमार हों या फिर आप देखिए सुशील मोदी हों, ये सभी जीतन राम मांझी के दोस्त ही हैं एक तरह से आप कहिए। और बिहार में अगर आप लोग विधानसभा सीटें देखें तो 243 हैं, विधान परिषद भी है जिसमें 75 सीटें हैं, राज्यसभा में 16 सीटें हैं, लोकसभा में 40 सीटें हैं। और बिहार से लगे हुए राज्यों को देखें तो उत्तर प्रदेश हो गया, झारखंड हो गया, पश्चिम बंगाल हो गया। इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा आप देखें तो नेपाल से लगती है। कहाँ लगती है? नेपाल से लगती है। और आपकी स्क्रीन के सामने जीतन राम jitan ram manjhi दिखाई भी दे रहे हैं। और जीतन राम मांझी के बारे में अगर हम लोग बात करें तो इनका जन्म 6 अक्टूबर 1944 को हुआ था। यानी कि भारत में जब इनका जन्म हुआ उस समय हम लोग अंग्रेजों के अधीन थे, यानी कि हमारे ऊपर अंग्रेजों का शासन था। और आप सभी जानते हैं कि अंग्रेजों के शासन से मुक्ति हमें 1947 में मिलती है, लेकिन जीतन राम मांझी का जन्म 6 अक्टूबर 1944 को हो जाता है। कहाँ हुआ था? बिहार के गया जिला के खिजरसराय के महकार गांव में इनका जन्म हुआ था। इनके पिता का नाम रामजीत राम मांझी, जो खेतीहर मजदूर थे, और जीतन राम मांझी महादलित मुसहर समुदाय से आते हैं। और मांझी की पत्नी की बात करें तो इनकी पत्नी का नाम शांति देवी है और इनके दो तो पुत्र हैं और पांच पुत्रियां हैं। कितनी? पांच पुत्रियां हैं। और जीतन राम मांझी ने गया महाविद्यालय से 1966 में स्नातक किया हुआ है। यानी कि आप सभी जानते हैं कि आप लोग टेंथ करते हैं, ट्वेल्थ करते हैं, उसके बाद आप लोग डिग्री करते हैं, उसे ही स्नातक कह देते हैं। और महादलित मुसहर समुदाय से आते हैं। 1966 में जीतन राम मांझी ने लिपिक की नौकरी करना आरंभ किया और 1980 में इन्होंने नौकरी छोड़ दी और राजनीति में सक्रिय हो जाते हैं। माना जाता है कि इनके भाई की दरोगा में दरोगा यानी कि एसआई में सिलेक्ट होते हैं, उसके बाद ये नौकरी छोड़कर राजनीति में आ जाते हैं।
1980 में पहली बार ये चुनाव लड़ते हैं और विधायक बनते हैं। और आप सभी जानते हैं कि जो विधायक होता है ना, जिसे आप लोग एमएलए कहते हैं, इसका चुनाव डायरेक्ट जनता के द्वारा होता है। अगर आपकी उम्र 25 साल हो चुकी है तो आप भी चुनाव लड़ सकते हैं। और वोटर कौन रहता है इसमें वोट डालने के लिए? जिनकी उम्र 18 साल हो चुकी होती है, मतदाता सूची में नाम जुड़ चुका होता। और अगर आप लोग भी 18 साल के हो चुके हैं तो आप लोग भी वोट डालने जाते होंगे। इसके बाद आप देखेंगे 1990, उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ छियासी में, उन्नीस सौ नब्बे में भी ये विधायक चुने जाते हैं। सन 2005 में बाराचट्टी से बिहार विधानसभा के लिए चुने जाते हैं। उन्नीस सौ तिरासी से पचासी तक वो बिहार सरकार में उप मंत्री भी रहते हैं। उन्नीस सौ पचासी से उन्नीस सौ अठासी तक और उन पुनः उन्नीस सौ अंठानवे से सन 2000 तक राज्य मंत्री रहते हैं। सन 2008 में उन्हें कैबिनेट मंत्री भी चुना जाता है। और मुख्यमंत्री बनने के आप देखें कि 2014 में आप देखें कि ये मुख्यमंत्री बनते हैं और बारह में दस महीनों के बाद पार्टी से उनसे नीतीश कुमार के लिए पद छोड़ने को कहा जाता है और ऐसा न करने के कारण उनको पार्टी से निष्कासित कर दिया जाता है। और कहते हैं कि 20 फरवरी 2015 को बहुमत साबित न कर पाने के कारण इन्होंने इस्तीफा दे देते हैं। और आप सभी जानते हैं कि जेडीयू में पहले शामिल थे और फिर आप सभी जानते हैं कि अब जेडीयू की तरफ से नीतीश कुमार मुख्यमंत्री हैं। और बता दें कि आप देखेंगे 2014 में मुख्यमंत्री बनने के 10 महीने के बाद इन्हें अपना पद छोड़ना पड़ा था। और उसके बाद आप देखेंगे इन्होंने अपनी एक पार्टी बनाई थी जिसका नाम Hindustani Awam Morcha है और इसके राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रहे हैं। अब इस इनके बेटा इसके अध्यक्ष हैं। तो इनकी पार्टी कौन है? Hindustani Awam Morcha. और आप सभी ने देखा होगा कि जब 2020 में बिहार विधानसभा चुनाव हुए तो एनडीए के हिस्सा रहे। और आप सभी जानते हैं कि बिहार में इनके चार विधायक हैं अभी। कितने? चार विधायक हैं। और नीतीश कुमार और बीजेपी के साथ मिलकर अभी तक एक क्या किए हुए हैं, सरकार बनाए हुए हैं। क्योंकि बिहार में कब किसके साथ कब हो जाए, कब सरकार गिर जाए, कब नीतीश कुमार आर आरजेडी यानी कि लालू प्रसाद यादव के साथ मिल जाए, कौन किससे का साथ चला जाए, ये कहना बड़ा मुश्किल रहता है। और बिहार में ही नहीं, देखिए देश में राजनीति में हमेशा आप देखते हैं कि उठापटक चलती रहती है, कब कौन कहाँ चला जाए ये कहना बड़ा मुश्किल रहता है। तो ये भी याद रखिएगा, ठीक है। और आप देखेंगे इन्होंने एक सराहनीय काम भी किया हुआ है। राज्य की सभी लड़कियों के एमए तक मुफ्त शिक्षा का निर्णय लिया था। बतौर मुख्यमंत्री श्री मांझी ने कई फैसले लिए और इन्हीं में एक फैसला था रा, राज्य की सभी लड़कियों को एमए तक की पढ़ाई मुफ्त में कराने की, और लड़कियों की शिक्षा पर ये बड़ा जोर देते थे। और एक बात और बता दूं, देखिए मेरा भी ऐसा मानना है, कई देशों में आप देखिए अभी भी वहाँ स्वास्थ्य हो, शिक्षा हो, सरकारी खर्च उठाती है पूरा। और हमारे देश में मुझे लगता है कि कम से कम शिक्षा तो ऐसा होना चाहिए कि बच्चा जो भी गरीब का कम से कम जो भी बच्चा पढ़ना चाहे, जहाँ तक शिक्षा लेना चाहे, जिस तरह की शिक्षा लेना चाहे, उसे बिल्कुल फ्री हो या इतनी कम से कम कीमत हो कि उसके माँ बाप आसानी से उसकी भरपाई कर पाएँ। क्योंकि आप सभी जानते हैं कि सरकारी स्कूलों का क्या हाल है। सरकारी स्कूलों में से भी सुधार होना चाहिए। और आजकल दिल्ली की चर्चा मुझे लगता है देश और दुनिया में हो रही है स्कूलों की। और आपके क्षेत्र में आप लोग सरकारी स्कूल देखते होंगे, मास्टर जाकर कुर्सी पर पैर फंसार के सो जाते हैं और बच्चे आप देखते हैं खेलते रहते हैं इस तरह का। और सबसे ज़्यादा आप देखिए सैलरी की बात करें, आप समझ रहे हैं पैसे की, तो सरकारी स्कूल के शिक्षकों को ही मिलती है। इन्होंने जो बयानबाजी की है उसके कारण आप देखते हैं कि चर्चा में बन, बने रहते हैं। भगवान राम को नहीं मानते हैं। आप देखते हैं कि जीतन राम मांझी कई बार ये कह चुके हैं। मांझी ने कहा है कि हम राम को नहीं मानते हैं, वो आदमी नहीं था, काल्पनिक है। वो मूर्ति पूजते हैं, देवता पूजते हैं, इसलिए आस्था वो है, है। रामायण लिखी गई है, लेकिन उसमें बहुत सी पंक्तियां जो पढ़ने योग्य हैं, समझने योग्य हैं, उसकी भी कहीं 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 हम लोग चर्चा करते हैं, लेकिन राम भगवान थे ये हम मानने को तैयार नहीं है। इसके कारण भी इनकी आलोचना भी हुई है। और आप देखिए उस पार्टी के साथ अभी गठबंधन में है जो भगवान राम के नाम पर ही आप देखते हैं राजनीति करती है। धर्म को लेकर भी ये बोले थे मांझी। जीतन राम मांझी ने कहा था कि आजकल गरीब तबके के लोगों में धर्म के प्रति ज़्यादा लगाव हो रहा है और ये आप देखते हैं आलोचना भी करते रहते हैं। सत्यनारायण पूजा को लेकर भी फिसली थी इनकी जुबान। मांझी ने कहा है कि सत्यनारायण भगवान की पूजा का नाम हम लोग नहीं जानते थे और अब हम हर टो, टोला में हम लोगों के यहाँ सत्यनारायण भगवान की पूजा होती है। पंडितों को लिए इन्होंने अपशब्द कहे थे। उन्होंने इतना ही नहीं भी शर्म लाज नहीं लगता कि पंडित आते हैं और कहते हैं कुछ नहीं खाएंगे आपके यहाँ और बस कुछ नगद दे दीजिए। तो इसको लेकर भी आप देखिए काफ़ी इनकी आलोचना हुई थी, विरोध भी हुआ था। नालायक बच्चे भी कहा था इन्होंने। मांझी ने कहा था कि हमारे भाई लोग जय भीम बोलते हैं, लेकिन माफ कीजिएगा जय भीम जो बोलते हैं तो हम अंदर अंदर गुस्सा करते हैं। हम लोग हैं लायक, लेकिन बाबा अंबेडकर के नालायक बच्चे हैं। क्या है? नालायक बच्चे हैं। तो इस तरह के कई बयानों के कारण ये हमेशा चर्चा में बने रहते हैं। तो फिलहाल इनकी राजनीति की यात्रा अभी चल ही रही है और यहाँ तक तो आप देखेंगे कि फिलहाल यही है। आने वाले समय में क्या होता है ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। और हम लोग कोई ज्योतिषी तो है नहीं है कि हम लोग भविष्य के बारे में कुछ बता सकें, तो इसलिए यही रहता है कि कम से कम आप लोग एक न्यूज़पेपर फॉलो करते रहिए, ठीक है, और पढ़ते रहिए। इससे क्या रहता है कि आजकल तो आप लोग सोशल मीडिया पर भी आ चुके हैं, तो मुझे लगता है कि वहाँ से भी लोगों के बारे में, नेताओं के बारे में जानकारी इकट्ठी करते रहते हैं, जानते रहते हैं। चलिए आप लोग एंजॉय करिए और किसी और के बारे में बात करनी हो, किसी नेता के बारे में, तो ज़रूर बताइए उसका नाम, उन पर अभी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।